तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आज हम resident evil village की स्टोरी बताने जा रहे हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले ताकि हम आपके लिए ऐसे और कंटेंट्स लाते रहे। Resident evil village Capcom द्वारा विकसित और प्रकाशित एक 2021 सर्वाइवल हॉरर गेम है। यह resident evil 7 बायोहैजर्ड 2017 की अगली खड़ी है। खिलाड़ी ethan winters को नियंत्रित करते हैं, जो उत्परिवर्ती प्राणियों से भरे गांव में अपनी अपहृत बेटी की तलाश करता है। Village पिछले resident evil गेम्स के अस्तित्व के डरावने तत्वों को बनाए रखता है, जिसमें खिलाड़ी वस्तुओं के लिए वातावरण की खोज करते हैं और संसाधनों का प्रबंधन करते हैं। ये अधिक एक्शन उन्मुख गेम प्ले जोड़ता है, जिसमें दुश्मन की संख्या अधिक होती है और युद्ध पर अधिक जोर दिया जाता है। तो चलिए कहानी कुछ इस प्रकार है। कहानी फरवरी 2021 में होती है, लगभग तीन वर्ष और छह महीने बाद resident evil 7 बायोहैजार्ड के घटनाओं के बाद।
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work.
Ethan Winters और उनकी पत्नी mia winters ने BSAA captain Chris Redfield की सहायता से पूर्वी यूरोप के हिस्सों में सेटल हो गए हैं।
But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty.
इस दौरान ईथन ने सैन्य प्रशिक्षण के कोर्सेज लिए और उन्होंने एक बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम Rosemary Winters रखा।
Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep.
मिया रोज को स्थानीय कहानी Village of shadows सुनाती है।
Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry.
कहानी एक लड़की की है जो अपनी मां से भाग गई और विभिन्न प्राणियों से मिली वस्तुओं के साथ मुलाकात करती है, जब तक उसने अंतिम प्राणी से अंतिम वस्तु को जबरदस्ती छीन लिया और उसके लिए प्राणियों द्वारा सजा दी जाती है।
Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she gave, but the more you took, she snarled.
जब रोज सोने जाती है तब तक मियां नहीं कह सकती हैं कि कहानी का अंत क्या होता है।
So more in turn his due. In a blue.
ईथन अपनी शिशु को एक डरावनी कहानी सुनाने के लिए बहुत छोटी मानता है, लेकिन
Besides, Rose doesn't seem to mind.
Because she doesn't understand it.
मियां सरकास्टिक रूप से उससे अपनी बेटी को सोने जा देने की कहती है।
I'll finish dinner.
जब वह रात के भोजन की तैयारी कर
Is she okay?
Sleeping like a, well, like a baby.
रही है, ईथन उसे एक ऐसे व्यक्ति के रूप में चिह्नित करता है जो पूरी तरह से
Mmm, that smells good. What's that?
Oh, hands off, mister.
स्थानीय बन चुका है। मियां ईथन से कहती है कि चिंता करना बंद करें।
It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
उसने यह कहते हैं कि हाल की घटनाएं तेजी से आगे बढ़ रही हैं।
Wow, you've gone full native, haven't you?
Understand why you are so.
मियां को अचानक कंधे में गोली मार दी जाती है। इससे पहले कि एथन छिपने के लिए जाता, उसे गोली मार दी जाती।
Mia, get down!
एथन को पता चलता है कि हमला Chris Redfield के नेतृत्व वाले बीएसए हाउंड वुल्फ स्क्वाड द्वारा किया गया था,
Mia! Chris? What the hell?
Sorry.
जो एथन के सामने कमजोर मिया को खत्म कर देता है।
No! What? What?
Take him away.
Chris Ethan और रोज को बंदी बना लेता है,
I said get your hands off her!
Ethan, no.
लेकिन टीम एथन को नॉकआउट करने के लिए मजबूर हो जाती है। एथन उस समय को याद करता है जब उसने मिया के साथ रोजमेरी की ट्रू नेचर और उन दोनों से इनहेरिटेड मिले प्रभावों के बारे में उनके डर के बारे में बहस की थी।
Hey, Doc.
उनका आर्ग्यूमेंट तब समाप्त होता है जब वह रोजमेरी के डॉक्टर के कॉल का उत्तर देता है। एथन एक दुर्घटनाग्रस्त परिवहन ट्रक के पास जागता है जिसमें वह सवार था। उसकी नजर एक बड़े गांव पर पड़ती है जिसे वह हाल ही में सुनसान पाता है। वहां उसे कई ग्रामीणों की लाशें मिली हैं। एक लाइकन उस पर हमला करता है और एथन को मारने से पहले उसकी दो उंगलियां काट लेता है। जैसे ही वह एक घर में रुकने में कामयाब होता है, वह एक रेडियो प्रसारण सुनता है जिसमें बचे हुए लोगों को लुइजा के घर आने के लिए कहा जाता है। विशाल यूरियास के नेतृत्व में लाइकन्स का एक बड़ा झुंड उस पर एकत्र होता है, लेकिन इससे पहले कि वे उसे मार सकें, महल की घंटियां उन्हें दूर ले जाती हैं। उसकी मुलाकात एक ओल्ड हैग से होती है जो पूछती है कि क्या
It's you, the child's father.
Child?
वह बच्चे का पिता है।
Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here?
जब वह इसकी पुष्टि करता है तो महिला प्रोक्लेम करती है कि रोजमेरी को डीटी मदर मिरांडा द्वारा गांव में लाए जाने के बाद वे अंधेरे में गिर गए हैं और उसे चेतावनी दी कि वह बहुत
Rose! Rose, She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
What are you talking about?
खतरे में है।
The monsters?
एथन पास के महल को देखता है और अनुमान लगाता है कि उसे रोज वहां मिल सकती है।
Castle bell heralds danger.
आखिरकार उसकी मुलाकात दो जीवित विलेजर्स एलेना और उसके घायल पिता लियोनार्डो से होती है, जो लुइजा के घर में बचे हुए
What are you doing here?
Please, don't hurt us.
बचे लोगों में शामिल होने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन कोई भी उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहा है।
Whoa. It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see no one.
जैसे ही लाइकन्स पास में आने लगते हैं, एथन लुइजा's हाउस पर चढ़ने में सफल हो जाता है और गेट खोल देता है सील करने से पहले।
He's not used to relying on other people.
हालांकि झिझक रहे यूलियन और समूह द्वारा इनका
Fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed.
Quiet, Anton.
स्वागत किया गया।
He helped Leonardo and Elena.
लुइजा उसे घर की ओर गाइड करती है, जहां वह अन्य बचे हुए लोगों से मिलता है।
Please, Ethan, take a seat.
नशे में डूबा हुआ एंटन, शोक में रोक्साना और क्रिपल्ड सेबास्टियन।
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left?
इथन सवाल करता है कि क्या यह गांव का सब कुछ है जो बचा है, लेकिन एंटन क्रोधित होकर कहता है कि कोई नहीं बचा है और फिर जीवित बचे लोगों का अपमान करता है और इनको चिढ़ाता है कि लुइजा ने चोटिल लियोनार्डो और इथन एक पराया को अंदर आने दिया।
There is no one left! A worthless invalid, stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing and expect to be all.
लुइजा जवाब देती है कि उसका घर पीढ़ियों से अपने परिवार को सुरक्षित रख रहा है और वह उसे यह आश्वासन दिला रही है कि सभी वहां स्वागत हैं और उनके लिए सुरक्षित हैं।
This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here.
जब इथन पूछता है कि क्षेत्र में क्या हो रहा है तो वह उसे कहती है कि
Can someone please tell me what the hell is going on here?
We don't know.
वे कभी एक शांतिपूर्ण गांव था, लेकिन फिर राक्षस आए और उन पर हमला किया।
One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters.
एलेना पूछती है कि लुइजा के पति कहाँ है, जिसका उत्तर देती है कि उसने सहायता प्राप्त करने के लिए बाहर जाने का प्रयास किया था, जिसका उसको अज्ञात था कि उसका पति अर्नेस्ट एक वॉर्कोलाक द्वारा कुछ समय पहले ही रिजर्वॉयर के क्षेत्र के करीब ही मारा गया था।
Louisa, where is your husband? Did they? No. N- no, he, he is out there. Somewhere. He went to get help. Yes, yes, that's that's it. He he went to fetch help. Let us pray.
रोक्साना सुझाव देती है कि वे उसकी सुरक्षा के लिए मदर मिरांडा से प्रार्थना करें।
For him. For all of us. Good idea.
सभी हाथ मिलाकर प्रार्थना करते हैं।
इथन को ध्यान आता है कि प्रार्थना ने उसे बूढ़ी औरत के शब्दों को याद दिलाया। लियोनार्डो कहता है कि वह औरत पागल है, लेकिन लुइजा इसके बजाय विश्वास करती है कि उसकी भक्ति के डिवोशन से ही वह ज़िंदा है।
There is wisdom in her devotion, though.
अचानक लियोनार्डो दर्द में दहाड़ता है और फिर अपनी मचेटी से लुइजा पे हमला करता है, साथ ही एक लैंटर्न को गिरा देता है जिससे आग लग जाती है। इथन इलेना को भागने के लिए बुलाता है, जबकि लियोनार्डो लैकन क्षमताओं का प्रदर्शन करते हुए बचे हुए लोगों को मार देता है। लियोनार्डो इथन पर कूदता है जब इलेना अपने पिता पर एक शॉटगन ब्लास्ट से आग लगाती है। जब वे गैराज की ओर बढ़ते हैं, इलेना अपने पिता की शोक से रोती है जब इथन लुइजा के ट्रक को काम में लाने की कोशिश करता है ताकि वे बाहर का रास्ता निकाल सकें। जब उसे इसके बजाय कार क्रैश करती है, दोनों फैसला करते हैं कि वे छत की ओर भागें, जहां इलेना एथन को चेतावनी देती है कि castle nothing but blood and death. Leonardo, जो किसी तरह से अभी भी जिंदा है, ऊपर की ओर चढ़ने में कामयाब होता है और इलेना को दर्द में पुकारता है। इथन की चेतावनियों के बावजूद इलेना जल्दी ही उसके पास दौड़ती है, तब लकड़ी की प्लैंक गिर जाती है जो उन्हें अलग कर देती है। लियोनार्डो आग में गिरता है। इथन सहायता करने का प्रस्ताव करने के बावजूद इलेना कहती है कि वह जाए और अपनी बेटी को बचाए, तल में गिरने और वह आग की गहराइयों में गिरने से पहले। इथन गुस्से में जलते हुए घर से खिड़की के माध्यम से बाहर निकलता है, जब उसे यह ख्याल आता है कि लोग उसके चारों ओर मरते रहते हैं। वह बाहर निकलता है केवल इसे देखने के लिए कि मदर मिरांडा जूलियन को मार रही है। उसका पीछा करते हुए उसे फिर उस बूढ़ी औरत से मुलाकात होती है जिन्होंने खुशी खुशी कहा कि मौत सभी के पास आई है। उसे गांव के चारों ओर पाए गए दो क्रेस्ट्स का उपयोग करके कैसल की ओर जाने का डोर खोला। ईथन फिर कैसल की ओर बढ़ता है, लेकिन बाद में उसे एक ऐसे आदमी के द्वारा पकड़ा जाता है जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड शक्तियों से युक्त होने का अनुभव होता है। फिर उसे मदर मिरांडा और अदर हाउसेज लॉर्ड्स के साथ मुलाकात के लिए ले जाया जाता है। Lady alchina Dimitrescu, castle Dimitrescu की वैम्पायरिक विलेजर। डोना बेनेविएंटो, जो एक गुड़िया जिसका नाम एंजी है, को नियंत्रित करने वाली पुपेटियर है और बेनेविएंटो हाउस में रहती है। सल्वाटोरे मोरेओ, जो जल से मिलता हुआ मुटेटेड फिश लाइक हंचबैक है और मोरेओ का रिजर्वॉयर का मालिक है, और कार्ल हाइजनबर्ग, जिसने ईथन को पकड़ा है और Heisenberg Factory का मालिक है, जहां उसने अमानवीय परियोजनाओं को चला रहा है। dimitrescu और हाइजनबर्ग यह आपस में बहस करते हैं कि उसका कौन हकदार होना चाहिए, जिसमें उसे ईथन को मारना चाहिए और उसके खून के कप को मिरांडा को प्रदान करने का प्रस्ताव करती है, और हाइजनबर्ग, जो सभी के लिए मनोरंजन दिखाना चाहता है।
मिरांडा निर्णय करती है कि इथन का भविष्य हाइजनबर्ग के हवाले है। उसको तब 10 सेकंड की हेड स्टार्ट देता है, जिसके बाद उसे उसके पीछे लाइकन्स भेज दिए जाते हैं। वह दूर भागता है और सामने आने वाली खतरों से बचाव करता है। उसके बाहर निकलते ही उसे डी ड्यूक मिलता है, एक व्यापारी जो उसे यात्रा के लिए वेपन्स और सप्लाईज की पेशकश करता है। जब वह रोज को ढूँढने की उम्मीद में कैसल में प्रवेश करता है तो उसे बेला, कैसेंद्रा और डैनिएला dimitrescu की बेटियों के द्वारा कैद कर लिया जाता है। वे उसे अपनी मां से मिलने के लिए खींचते हैं, जो हैजनबर्ग के खेल में जीवित रहने पर चौंक जाती है। फिर उन्होंने अपनी बेटियों को इथन को हुक चेन्स के साथ ऊंचा लटका देने का आदेश दिया। जब dimitrescu की बेटियों इस डेवलपमेंट की सूचना मिरांडा को देने जाती है, इथन अपने आप को हुक से बाहर निकालने में सफल होता है। कैसल के क्षेत्रों के माध्यम से गुजरने के बाद उसे द ड्यूक मिलता है, जो जैसे कि गांव के चारों ओर विभिन्न स्थानों में आता है। फिर द ड्यूक सुझाव देता है कि dimitrescu रोज को कैसल के किसी प्राइवेट चेंबर में रख रही हैं।
जब वह कैसल का अन्वेषण करता है, उसकी कैसेंद्रा से मुलाकात होती है, जिससे वह बच निकलता है और वाइन सेलर में आ जाता है। वह कैसल के टॉर्चर चेंबर में पहुंचता है, जहां इथन पे फिर बेला द्वारा हमला होता है, लेकिन इथन द्वारा किए गए एक भटका हुआ शॉट ने एक खिड़की को नुकसान पहुंचाया जो टूट जाता है और ठंडी हवा अंदर आती है, जिससे बेटियों की कमजोरियों के रूप का संकेत होता है। इथन को यहां बेला को मारने में सफलता मिलती है, जो कैल्सिफाइज हो जाती है और भूमि पर गिर जाती है।
जब उसने dimitrescu और मिरांडा के बीच फोन पर हो रहे एक कॉन्वर्सेशन को सुना, जिसमें उसकी तंगी ने उसे अपने ड्रेसिंग टेबल को नाराजगी से फेंकते हुए खत्म किया, इथन ने इस की को प्राप्त करने के लिए अंदर जाने का निर्णय लिया, लेकिन उसे काउंटेस के द्वारा पकड़ लिया जाता है, जहां उसने उसे जमीन पर बर्बरता से लगातार पीटा और उसे नीचे के कारागारों में भेज दिया। ईथन कैसेंद्रा के साथ आर्सेनल रूम में मिलता है, जहां उसने एक टूटी हुई पत्थर की दीवार में पाइप बम फेंककर उसे कमजोर करता है और मार देता है। अंत में उसे लाइब्रेरी में दानिएला से मिलता है, जहां उसने ऊपरी स्काईलाइट खोल देता है ताकि हवा आ सके और आखिरी बेटी को देता है। इथन को डैगर मिलता है, जिसे डैगर ऑफ डेथ्स फ्लावर्स, जो कि यूरोप के पाइजन से लिपटा हुआ होता है, और इससे dimitrescu पर हमला कर देता है। इस छूने से dimitrescu को एक विकृत ड्रैगन जैसे प्राणी में बदल दिया जाता है। ये दोनों कैसल के बाहरी हिस्से में युद्ध करते हैं, जब इथन कुछ घातक गोलियां मारता है जो उसे मार डालती हैं और उसे कैल्सिफाइज कर देती हैं। उसे एक ग्लास फ्लास्क प्राप्त होती है और वह एक पास के अंडरग्राउंड गुफा की ओर बढ़ता है। वहां वह फिर से वही बूढ़ी औरत से मिलता है जो पहले की तरह वही प्रार्थनाएं कर रही है।
इथन उससे पूछता है कि उसे बताएं कि क्या हो रहा है और मिरांडा रोज को कहां ले गई है। वह हंसती है, उसे बताती है कि Rose will be sacrificed as a life for a life.
Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life.
Ethan चिन्ह पर टिका रहता है, जो अम्ब्रेला कॉरपोरेशन के लोगों के चेहरे से अद्भुत रूप से मिलता है और चौंके से उसकी दिशा में बढ़ता है। फिर वह अल्टार की ओर यात्रा करता है, जहां उसे फिर से ड्यूक से मिलता है। ड्यूक तब इथन को भयानक रूप से बताता है कि उसे मिला ग्लास फ्लास्क रोजमेरी के सिर का है। ड्यूक स्पष्ट करता है कि रोज को बचाया जा सकता है क्योंकि उसकी शक्तियां उसके असली रूप को बनाए रखने की क्षमता प्रदान करती है। फिर वह उसे गांव के पश्चिमी ओर पर एक लाल चिमनी वाले घर की ओर पॉइंट करता है। कोई विकल्प नहीं होने के कारण वह अनिच्छुक रूप से वहां बढ़ता है और उसके मालिक को एक लाइकन के द्वारा मार दिया गया है। वह विंगेड की को ड्यूक से लेता है। ड्यूक कहता है कि यह उसको बाकी की फ्लास्क तक पहुंचने में मदद कर सकता है। वह पहले बेनेवेंटो हाउस की ओर बढ़ता है। अपने रास्ते में बेनेवेंटो के माता-पिता के कब्रों के पास के पौधों से एक फेरोमोन निकलता है जो ईथन पर प्रभाव डालता है। उसे हॉलुसिनेटिंग मिया की तस्वीर आती है जो उनकी बेटी रोज को संबोधित करती है और उसे बेनेवेंटो हाउस की ओर बुलाती है और उधार ले जाती है। प्रवेश करते ही उसे घर के चारों ओर खोजना शुरू करता है और बेनेवेंटो की गुड़िया एनजी पर बैठे दूसरे फ्लास्क को पाता है। जब उसने इसे पकड़ने का प्रयास किया, गुड़िया और उसके हथियार दोनों गायब हो जाते हैं। फिर उसे मिया की एक समान गुड़िया और उसके शव की एक तस्वीर का पता लगता है। ईथन को समाधान करने के लिए मैंशन के चारों ओर पहेलियों को हल करना पड़ता है। यात्रा के दौरान उसे मिया से कॉल मिलता है, जो उससे कुछ छुपाना नहीं चाहती और उसे या उनके परिवार को खोना नहीं चाहती है। हर बार जब उसे भगती है पहेलियों का समाधान, पास का रेडियो मिया से एक प्रसार पकड़ता है, जिसमें आने वाले प्रसारण लगातार अधिक और अधिक उबाऊ होते हैं। रास्ते में उसे एक बड़े विकृत बच्चे की हॉलुसिनेशन का पीछा करना पड़ता है, जो रोज की रोने की आवाज को उत्पन्न करता है। उसके घर के ऊपरी हिस्से तक पहुंचने के बाद वह बेनेवेंटो और एनजी द्वारा स्वागत किया जाता है। बेनेवेंटो उससे नहीं जाने के लिए निवेदन करती है और अन्य गुड़ियों को उस पर हमला करने के लिए भेजती है। उसे गुड़ियों को खारिज करने में कामयाब होने के बाद एनजी उससे उसे ढूंढने के एक खेल में शामिल होने के लिए रिक्वेस्ट करती है। हर बार जब ईथन उसे ढूंढता है, वह उसके सिर में छुरा मारता है। आखिरकार एनजी की ओर पहुंचते ही वह अपने सेंसेस को समझता है और यह महसूस करता है कि उसने बेनेविएंटो को मार डाला है, जो कैल्सिफाई हो जाती है और टूट जाती है।
वह रोजमैरी की उसकी फ्लास्क और पंखों की ओर एक टुकड़े को वापस पाता है घर छोड़ने से पहले। मोरवाइका और लाइकन्स की हमलों का सामना करने के बाद वह अपने रास्ते को मोरियो के रिजर्वायर की ओर बढ़ता है, जो कि एक छूटा हुआ, बिगड़ा हुआ और डूबा हुआ फिशिंग village से मिलता है, जिसमें पानी में एक विशालकाय मछली होती है। उसे एक अनसस्पेक्टिंग मोरियो से फ्लास्क प्राप्त करने में कामयाब होने के बाद जब उसने ईथन को देखा और उससे पूछा कि वह मिरांडा के विशेष बच्चे के साथ क्या करने वाला था। ईथन गुस्से में कहता है, रोज किसी की नहीं थी और मोरियो ने कहा कि मिरांडा उसके बच्चे को वापस चाहती है। फिर उसने बताया कि उसने ईथन के बाहर जाने का रास्ता रोक लिया है, लेकिन आखिरकार ईथन उसके एसिडिक ब्लॉकेट से बचने में कामयाब हो गया।
एथन को जल्दी ही जलाशय के पास एक टेंट मिलता है, जिसमें रिसर्च के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण होते हैं। उस पर हाउंड वुल्फ स्क्वाड के सदस्य नाइट हॉवेल द्वारा हमला किया जाता है और क्रिस द्वारा उसका सामना किया जाता है। इसके बाद एथन गुस्से में कहता है कि क्रिस ने मिया को मार डाला और इसके बजाय उसे खत्म कर देना चाहिए। नाइट होवेल ने क्षेत्र के पास मोशन रीडिंग्स को नोटिस किया और क्रिस को सलाह दी कि उन्हें आगे बढ़ना चाहिए, इस डर से कि मिरांडा को उनका स्थान पता है। जब एथन ने उसका नाम सुना तो उसने क्रिस से उसे यह बताने की मांग की कि वे कैसे शामिल थे, लेकिन उसने अधिक जानकारी देने से इनकार कर दिया। वे सैंपल एनालिसिस भी कर रहे थे जो संक्रमण मोल्ड से संबंधित है। तीनों ने देखा कि परिवर्तित मछली उनकी ओर जा रही थी। इससे पहले कि बड़ी मछली उन्हें अलग कर पानी में फेंक दे, क्रिस ने एथन को उनके रास्ते से दूर रहने की चेतावनी दी।
एथन मोरो के साथ डॉक पर चढ़ता है। मोरो उसे बताता है कि उसका एग्जिट पानी के भीतर है और मिरांडा पानी में गिरने से पहले सेरेमोनी की तैयारी कर रही है। मोरो खुद को बड़ी मछली के रूप में प्रकट करता है। जैसे ही एथन मोरो से बच निकलता है, बांध को खोलने और पानी निकालने में सफल हो जाता है। इसके बाद एथन सूखे हुए मछली पकड़ने वाले गांव में मोरो से युद्ध करने के लिए आगे बढ़ता है, जिसमें एथन विजयी होता है। एथन गढ़ में पहुंचने और अंदर प्रवेश पाने के लिए दो लीवर खींचने में सफल होता है। वह अंदर घूमता रहता है, जो लाइकन्स के अंतहीन झुंडों से भरा हुआ है। वह गहराई में प्रवेश करता है, जहां वह एक बार फिर यूरियस से मिलता है और उससे युद्ध करता है। उसे मारने के बाद वह अंतिम फ्लास्क प्राप्त करता है। एथन को चार भगवानों द्वारा रोज के शरीर के अंगों को निकालते हुए देखने का दृश्य दिखाई देता है। इसके बाद हाइजेनबर्ग एथन के प्रयासों की प्रशंसा करते हैं और उसे चार फ्लास्क को वापस ऑल्ट
हाइजेनबर्ग उसका स्वागत करता है।
वह एथन को बताता है कि उसके साथ यह परीक्षण करने के लिए खेला जा रहा है कि क्या वह मिरांडा के परिवार का हिस्सा बनने के लिए पर्याप्त मजबूत है। एथन गुस्से में कहता है कि वह उसके परिवार का हिस्सा नहीं बनना चाहता, जिससे हाइजेनबर्ग सहमत होता है और बताता है कि मिरांडा भी रोज की संभावित शक्ति से डरती है। फिर वह एथन को साथ चलने और रोज को बचाने की पेशकश करता है ताकि वह उसे मिरांडा को मारने के साधन के रूप में इस्तेमाल कर सके। एथन ने उनके प्रस्ताव को यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया कि उनकी बेटी उनकी हड़पने की योजना का हथियार नहीं है। इसके बाद हाइजेनबर्ग ने एथन को उसकी फैक्ट्री के नीचे लात मारकर जवाब दिया। इसके बाद एथन का पीछा स्टर्म नामक प्राणी द्वारा किया जाता है, जिसके धड़ के रूप में एक प्रोपेलर होता है। वह इससे बचने में कामयाब हो जाता है, लेकिन खुद को फैक्ट्री के अंदर पाता है, जहां वह हाइजेनबर्ग के कई यांत्रिक सोल्डैट प्राणियों से लड़ता है। जैसे ही वह कारखाने के माध्यम से अपना रास्ता बनाता है, हाइजेनबर्ग साझा करता है कि कैसे मिरांडा ने अपने नौकर बनने के लिए अपने प्रयोगों के हिस्से के रूप में खुद सहित कई बच्चों को जबरदस्ती ले लिया। वह सत्ता हासिल करने और खुद को मिरांडा की पकड़ से मुक्त करने की अपनी इच्छा साझा करता है। एथन का फिर से स्टर्म से सामना होता है और वह उसे हमेशा के लिए नीचे गिरा देता है। शीर्ष पर पहुंचने पर हाइजेनबर्ग द्वारा उस पर फिर से हमला किया जाता है, जो खुद को एक बड़े जैव यांत्रिक प्राणी में बदल देता है। उत्परिवर्तित हाइजेनबर्ग ने एथन को उसके कारखाने के नीचे फिर से गिराने से पहले दूर रहने के लिए कहा। एथन एक वेंट के माध्यम से रेंगने के बाद उसे क्रिस द्वारा वश में कर लिया जाता है और उसे डिसार्म कर दिया जाता है जब क्रिस कारखाने में घुसपैठ करता है और उसके नीचे विस्फोटक लगाने की कोशिश करता है। क्रिस ने उसे दूर रहने के लिए कहा, लेकिन एथन ने गुस्से में कहा कि उसने मिया को मार डाला। क्रिस समझाने लगता है कि जिस मिया को उसने गोली मारी थी वह एक छिपी हुई मिरांडा थी, जिसके पास एक जैव हथियार के रूप में अपनी स्थिति से आकार बदलने की शक्तियां हैं। एथन ने गुस्से में यह जानने की मांग की कि उसे इस बारे में कभी सूचित क्यों नहीं किया गया। केवल क्रिस ने चिल्लाकर कहा कि एथन इसमें शामिल होना चाहेगा। फिर वह उससे सब कुछ समझाने के लिए कहता है। क्रिस बताते हैं कि मिरांडा खुद पागल है और राक्षस और गांव उसके जीवन भर का काम है, क्योंकि वे उसके प्रयोग थे। एथन को अफसोस है कि यह डुलवे की घटनाओं की पुनरावृत्ति है, लेकिन क्रिस ने खुलासा किया कि मिरांडा अब फ्लास्क के कब्जे में है। क्रिस फिर एथन को एक धातु पॉलीमर टैंक प्रदान करता है, जिसका उपयोग वह हाइजेनबर्ग से युद्ध करने के लिए कर सकता है। क्रिस ने एथन से वादा किया कि वे उसकी बेटी को वापस ले आएंगे। एथन आर्टिलरी लेता है और सतह तक लिफ्ट की सवारी करता है, जहां उसका सामना हाइजेनबर्ग से होता है।
एक इंटेंस लड़ाई के बाद हाइजेनबर्ग ने टैंक को पलट दिया और वह एथन को मारने वाला था, जब तक कि वह कारखाने में विस्फोट से क्षण भर के लिए विचलित नहीं हो गया। हाइजेनबर्ग अपनी रोबोट सेना के खोने से क्रोधित है, जिसका उपयोग उसने मिरांडा के साथ युद्ध छेड़ने के लिए किया होता है। एथन को हाइजेनबर्ग से पैदल ही लड़ने के लिए मजबूर किया जाता है, इससे पहले कि हेजेनबर्ग एक इलेक्ट्रिकल तूफान पैदा कर दे, जिससे एथन टैंक को फिर से हासिल कर लेता है और हेजेनबर्ग को खत्म करने के लिए उसके कमजोर स्थान पर आग लगा देता है। फिर एथन को क्रिस द्वारा कॉल आती है और उसे समझाया जाता है कि वह हाइजेनबर्ग को हराने में कामयाब रहा। हालांकि क्रिस उसे उसके लिए इंतजार करने के लिए कहता है, एथन का सामना मिरांडा से होता है, जो अपने मूल रूप में वापस आने से पहले अपने मियां रूप के साथ उस पर ताना मारती है। वह उसे समझाती है कि रोजमेरी न केवल एवलिन की उत्तराधिकारी है, बल्कि उसका सच्चा, पूर्ण रूप है, इसलिए उसे उसे अवश्य प्राप्त करना चाहिए। मिरांडा का कहना है कि मोल्ड रूट उन सभी को कैटलॉग्स करता है और रोज उसकी बेटी ईवा के रूप में पुनर्जन्म लेगी। मिरांडा फिर कई रूप बदलना शुरू कर देती है और खुद को हमेशा पुरानी जादूगरनी के रूप में प्रकट करती है। एथन के क्रोधित होने पर मिरांडा अपनी चाल चलती है और उस पर हमला करती है, उसका दिल चीर देती है और उसे आश्वासन देती है कि वह मोल्ड रूट के रिकॉर्ड का हिस्सा होगा। एथन उसके पैरों पर मर जाता है और वह अपनी बेटी को पुनर्जीवित करने की सेरेमोनी शुरू करने के लिए निकल जाती है। हाउंड वुल्फ स्क्वाड का एक सदस्य क्रिस को एथन की मौत की पुष्टि करता है। क्रिस अपनी टीम को स्थिति के बारे में बताता है। वह स्वीकार करता है कि वह और टीम यह सोचकर लापरवाह थे कि उन्होंने मिया की एड में मिरांडा को मार डाला, जिसके परिणाम स्वरूप मिरांडा ने उसकी मौत का नाटक किया, एथन के काफिले पर हमला किया और रोजमेरी का अपहरण कर लिया। जब उसने आखिरी बार एथन से संपर्क किया तो उसने मिरांडा की आवाज सुनी थी और जानता था कि वह उसकी मौत के लिए जिम्मेदार थी। यह जानते हुए कि मिरांडा को तीन साल की जांच के बाद नीचे गिराने की जरूरत है, उसने एथन का बदला लेने के लिए मिरांडा के खिलाफ हाउंड वुल्फ के साथ एक पूर्ण हमला शुरू किया। टीम ने यह भी देखा कि बीएसए अज्ञात कारणों से आया है। क्रिस ने टीम को मिशन पर बने रहने का निर्देश दिया। मिरांडा को समाप्त करें और रोजमेरी को बचाएं, जबकि कैनाइन को बीएसए की उपस्थिति की जांच करने का आदेश दिया गया है। उन्होंने साझा किया कि मोजावे रेगिस्तान में उनकी टोह के कारण वे अब मिरांडा की योजना को जानते हैं। जैसे ही टीम मिरांडा की क्षमताओं पर चिंता और भय साझा करती है, वे देखते हैं कि गांव को अब आग लगा दी गई है और समारोह स्थल को एक बड़े सांचे के अवरोधक द्वारा संरक्षित किया गया है।
टीम अलग अलग दिशाओं से गांव में घूमती है। क्रिस लुइजा के घर के खंडहरों से आता है। वे लाइकान सेना से युद्ध करते हैं, जिसमें क्रिस और लोबो की सहायता आग का उपयोग करके बड़े पैमाने पर सांचे को नष्ट कर दिया जाता है। विनाश से एक बड़ा छेद खुल जाता है, जिसे क्रिस पार कर जाता है और टीम को जमीन से ऊपर रहने का आदेश देता है। टीम का एक सदस्य बताता है कि गांव के सांचे और बेकर परिवार के सांचे के बीच तुलना करने पर पता चलता है कि कोई जीनोम एडिटिंग नहीं हुआ था, जिसका अर्थ है कि सांचे की उत्पत्ति इसी गांव से हुई थी। उसका सामना यूरियास के बड़े भाई यूरियास स्ट्रेजर से होता है, जिसे वह लोबो की मदद से मार देता है। फिर वह उसमें एन टू न्यूट्रॉन बम जोड़ने से पहले बड़े मोल्ड रूट को ढूंढने में कामयाब होता है।
इससे पहले कि वह विस्फोट कर सके, उसने एथन का बदला लेने के लिए पहले मिरांडा को मारने की ठानी। इसके बाद क्रिस अपने आदमियों को मिरांडा पर नजर रखने का आदेश देता है, लेकिन जब वह मिरांडा की प्रयोगशाला की ओर जाता है तो वे दूरियां बनाए रखते हैं। क्रिस से कहा गया है कि उन्हें एथन को अपनी योजना के बारे में पहले ही सूचित करना चाहिए था। हालांकि वह अपनी गलती स्वीकार करता है, लेकिन वह जवाब देता है कि उसके पास कोई समय नहीं था और उसे उम्मीद नहीं थी कि मिरांडा इतनी जल्दी कार्रवाई करेगा।
अपनी प्रयोगशाला में क्रिस को सांचे के साथ मिरांडा के प्रयोगों और उसके अतीत के बारे में कई जानकारी मिलती है। मिरांडा एक जीव विज्ञानी थीं, जिनकी बेटी ईवा की स्पेनिश फ्लू से मृत्यु हो गई थी। अपने शोक में उसने मरने के लिए पास की गुफाओं में जाने का फैसला किया और संयोग से मोल्ड रूट को ढूंढ लिया। सांचे की जड़ टूट जाती है और नष्ट होने वालों की चेतना को अवशोषित कर लेती है। सांचे द्वारा लाई गई रिजेनरेटिव एबिलिटीज के कारण उसने सांचे के साथ प्रयोग करना शुरू कर मिरांडा के प्रयोग ईवा को पुनर्जीवित करने के लिए एक मेजबान खोजने के कई तरीके थे।
इन वर्षों में सांचे के साथ
चार लॉर्ड्स चार उम्मीदवार थे जो कैडो के साथ बंधने में कामयाब रहे, लेकिन ईवा के लिए उपयुक्त मेजबान बनने में असमर्थ थे। मिरांडा ने अपने प्रयोगों के लिए गुप्त रूप से ग्रामीणों का उपयोग करते हुए चारों राजाओं के साथ ग्राम देवता के रूप में खुद को प्रस्तुत किया। जिन लोगों की कैडो परजीवी के प्रति नकारात्मक प्रतिक्रिया थी, वे लाइकन्स और मोरोइकू बन गए। उसने मोल्ड और ईवा के कुछ डीएनए को उधार देकर इवलिन बनाने के लिए कनेक्शंस के साथ भी सहयोग किया, लेकिन इवलिन एक और अनुपयुक्त मेजबान थी। फिर कनेक्शंस ने उसे रोजमेरी के अस्तित्व के बारे में सूचित किया और रोजमेरी ईवा के लिए एक आदर्श मेजबान साबित हुई।
मिरांडा के छात्रों में से एक ओसवेल ई स्पेंसर थे, जिन्होंने आगे चलकर अम्ब्रेला कॉरपोरेशन की स्थापना की। हालाँकि उनके संबंध अच्छे रहे, लेकिन वे अलग हो गए क्योंकि मिरांडा केवल अपनी बेटी को पुनर्जीवित करना चाहती थी, जबकि स्पेंसर का मानना था कि वायरस के माध्यम से व्यापक मानव संक्रमण मानव विकास के लिए आवश्यक था। उन्होंने उसे सूचित किया कि उन्हें अफ्रीका में प्रोजेनिटर वायरस मिला है और वह एक नई कंपनी अम्ब्रेला शुरू करेंगे, जिसका लोगो गुफा में चार भगवानों के प्रतीक से प्रेरित होगा।
क्रिस को एक बंद दरवाजा दिखाई देता है और वह उसे शूट कर देता है, जहाँ वह यह पुष्टि करने के बाद कि मिरांडा समारोह स्थल पर है, असली मियाँ को जीवित पाता है। मियाँ यह दावा करने के लिए क्रिस से नाराज है कि उसका परिवार आगे बढ़ने में सुरक्षित रहेगा और जानना चाहती है कि उसके पति और बेटी कहाँ हैं। वह उसे बताता है कि एथन चला गया है, लेकिन वह अभी भी रोज को बचा सकता है। ये देखते हुए कि उनका परिवेश सुरक्षित नहीं है, वह मियाँ को अपने पीछे चलने के लिए कहता है। मियाँ तब क्रिस को बताती है कि एथन अभी तक नहीं गया है और वह इसे गुप्त रखने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि वह नहीं जानता कि एथन वास्तव में कितना खास है। एथन खुद को एक ठंडी बंजर भूमि पर भटकता हुआ पाता है, जहाँ एवलिन उसे ताना मारती है, जो उसे बताती है कि वह मर चुका है। एथन ने मान लिया कि मिरांडा ने ही उसे मारा है, लेकिन एवलिन ने उसे यह कहते हुए मना कर दिया कि एथन हमेशा मरा है और यह कभी भी मिरांडा के हाथों में नहीं था। एवलिन फिर एथन से सवाल करती है कि यह कितना अजीब नहीं है कि वह अभी भी जीवित है, भले ही उसे कितनी भी चोट लगी हो। एवलिन उसे बताती है कि वर्षों पहले लुइसियाना में अटारी पर संक्रमित मियां के साथ एथन की लड़ाई के बाद जैक बेकर ने उसे मार डाला था और एथन शुरू से ही संक्रमित था। एकमात्र चीज जो उसे जीवित रख रही है वह है सांचा। एवलिन का कहना है कि वह अपने परिवार को फिर कभी नहीं देख पाएगा, लेकिन एथन रोज को बचाने के लिए दृढ़ संकल्पित है। वह ड्यूक की गाड़ी के अंदर जागता है। ड्यूक ने उसे बचाया था और उसे मिरांडा ला रहा है, यह जानते हुए कि वह आखिरी बार उससे लड़ना चाहेगा। वह एथन को बताता है कि उसका शरीर गिर रहा है, लेकिन रोजमेरी को बचाने के अपने अभियान को स्वीकार करता है। औपचारिक स्थल पर पहुँचने पर ड्यूक ने चेतावनी दी कि एथन इस स्थिति में है कि उसकी वापसी संभव नहीं है और वह अब अपने पुराने जीवन में वापस नहीं लौट सकता, लेकिन एथन दृढ़ संकल्पित है। एथन मिरांडा के पास जाने के लिए संघर्ष करता है, जो देखता है कि ईवा के बजाय रोजमेरी का पुनर्जन्म हुआ है और उसकी शक्तियाँ उसे छोड़ना शुरू कर देती हैं। क्रिस के कारण हुई व्याकुलता के बाद एथन और मिरांडा रोज के लिए लड़ते हैं, लेकिन मिरांडा जीत जाती है और रोज को अपने भीतर समाहित कर लेती है, क्योंकि वह एथन से लड़ने के लिए कई रूपों में परिवर्तन करती है।
एथन लड़ता है और मिरांडा को हमेशा के लिए हराने में कामयाब हो जाता है और वह शांत होकर धूल में गिरने से पहले आखिरी बार अपनी बेटी के लिए चिल्लाती है। उसके अवशेषों से गुलाब निकलता है, लेकिन एथन होश खो बैठता है क्योंकि मिरांडा की मृत्यु के बाद उसका शरीर खराब होने लगता है और उसका सांचा खत्म हो जाता है। क्रिस एथन को फिर से जगाने में कामयाब होता है और वह उसे और रोजमेरी को साइट के बाहर मार्गदर्शन करने में मदद करता है, क्योंकि बम विस्फोट करने से पहले उन्हें एक सुरक्षित स्थान की आवश्यकता होती है। मिरांडा की चेतना का जो अवशेष बचा है, वह मोल्ड रूट के साथ एक बड़े, निडर रूप में विलीन हो जाता है और तीनों का पीछा करता है। क्रिस ने एथन को हार न मानने के लिए कहा और कहा कि मियाँ जीवित है और उसका इंतजार कर रही है। ये जानते हुए कि वह मर रहा है, एथन माफी मांगता है और रोजमेरी और अपना कोट क्रिस को सौंपने से पहले मियाँ से अपने प्यार का इजहार करता है। वह उसे रोज को सुरक्षित रखने के लिए कहता है और जब मोल्ड ईथन को अन्य दो से अलग कर देता है तो डेटोनेटर को पकड़ने से पहले उसे मजबूत होने को कहता है। अलग अलग रास्ते पर जाने से पहले ईथन अलविदा कहता है।
Teach her to be strong. God damn it. Goodbye, Rosemary.
Chris Rosemary और मिया के साथ अपने परिवहन में सवार होता है। मिया ने नोटिस किया कि एथन उनके साथ नहीं है और जानना चाहती है कि वह कहाँ है। ईथन अपनी आखिरी ताकत का उपयोग डेटोनेटर को ट्रिगर करने के लिए करता है, जिससे वह खुद को मोल्ड रूट और गांव को नष्ट कर देता है। जैसे ही मिया को पता चलता है कि एथन विस्फोट में मर गया है, क्रिस बताता है कि उसने उसे बचाने की कोशिश की थी, लेकिन एथन ने बाकी सभी को बचाने के लिए खुद को बलिदान करने की पेशकश की। कैनाइन ने क्रिस को सूचित किया कि बीएसए ने मिरांडा की सेना से लड़ने के लिए सैनिकों के वेश में जैविक हथियार भेजे थे और उसकी निशानदेही से एक शव बरामद किया था। इसके बाद क्रिस कैनाइन को बाकी दस्ते को लेने और बीएसए यूरोप मुख्यालय के लिए एक कोर्स की योजना बनाने का आदेश देता है और मांग करता है कि किसी को भुगतान करना होगा। रोजमेरी को पालने में बिठाते हुए मिया अपने पति के लिए शोक मनाती है। आखिरी में village ऑफ शैडोज कहानी का निष्कर्ष दिखाया गया है। लड़की को एक चुड़ैल ने पकड़ लिया था, लेकिन बाद में उसकी मां ने उसे बचा लिया क्योंकि उसके पिता पीछे रह गए और चुड़ैल से लड़ते हुए मर गए।
क्रेडिट के दौरान एक और कहानी दिखाई जाती है जिसमें एक जोड़े को दिखाया जाता है जो गांव में चले जाते हैं और एक बेटी को जन्म देते हैं। परिवार की मां स्पेनिश फ्लू से बीमार हो जाती है और बाद में मर जाती है। बाद में बेटी भी बीमार हो जाती है। मिरांडा एक उपचार केंद्र स्थापित करती है जहां वह कैडो को इलाज के रूप में पेश करती है। बेटी को इंजेक्शन लगाया गया और वह चमत्कारिक रूप से ठीक हो गई, जबकि पिता और कई ग्रामीणों को भी इंजेक्शन लगाया गया। पिता असहज महसूस करने लगता है और बेटी को बाद में पता चलता है कि उसके पिता लाइकन में बदल गए हैं। वर्षों बाद एक पोस्ट क्रेडिट सीक्वेंस में एक वयस्क रोजमेरी को दिखाया गया है जो अपने पिता की कब्र पर जाने के लिए कब्रिस्तान के रास्ते में बस में चढ़ती है। साथ में village ऑफ शैडोज किताब भी है। वह उसे देर से जन्मदिन की शुभकामनाएं देती है क्योंकि पिछले सप्ताह परीक्षण के कारण वह चूक गई थी। एक अनिर्दिष्ट संगठन का एक एजेंट कब्रिस्तान में यह कहते हुए आता है कि उसकी जरूरत है। एजेंट ने मजाक में उसका नाम एवलिन रख दिया, लेकिन रोज ने हिंसक तरीके से उसकी टाई पकड़ ली और उसे धमकी दी कि वह उसे दोबारा न बुलाए, ऐसा न हो कि वह अपनी क्षमताओं को उजागर कर दे, जिसे क्रिस भी नहीं जानता है। जैसे ही पछतावाग्रस्त रोज कार में चढ़ती है, एजेंट अपने साथी को उस पर गोली चलाने से बचने और यह समझने का संकेत देता है कि वह अभी भी छोटी है। एजेंट उसे बताता है कि वह उसके पिता की तरह है और वह जवाब देती है कि वह जाने से पहले मुस्कुराती है कि वह जानती है। सड़क पर एक अज्ञात व्यक्ति उनके वाहन के पास आता है। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।